हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth पे। गाइस, एक अपडेट आ गया है एनएसई के तरफ से, लॉट साइजेस चेंज हो रहे हैं। एनएसई में जितने भी हमारे इंडेक्स ट्रेड होते हैं like Nifty, bank Nifty, mid cap, fin Nifty, हर एक इंडेक्स का लॉट साइज चेंज हो जाएगा। कुछ दिन पहले सेबी ने एक अपडेट निकाला था, उसमें क्या था कि भैया जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ना उनके प्राइस बढ़ा दो, उनकी वैल्यू बढ़ा दो, जिसके वजह से आम या रिटेलर बंदा पार्टिसिपेट ना कर पाए, जिसके वजह से जिसके पास छोटा फंड है लाइक पाँच हज़ार, दस हज़ार लेकर आते हैं और सारा पैसा वो लूज़ कर देते हैं, फिर से सैलरी आती है, फिर से लाते हैं और फिर से उड़ा देते हैं। इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए ये कदम उठाया गया है। सबसे पहले यहाँ पे, अ, आपको दिख रहा है this is the eighteenth October को स्टार्ट हुआ, यानी कि आज आया है ये अपडेट अ, एटीन अक्टूबर, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। और है यहाँ पे क्या, contract size revision for index derivatives, यानी कि जो फ्यूचर एंड ऑप्शंस हैं उनके लॉट साइज चेंज होंगे। कैसे होगा वो डिस्कस करते हैं, क्या कुछ होने वाला है चेंज। तो पहले जो लॉट साइज था निफ्टी फिफ्टी का वो ट्वेंटी फाइव का था, अभी सेवेंटी फाइव जा रहा है। फिफ्टीन का banknifty का था, अभी थर्टी जा रहा है। फिन निफ्टी का पच्चीस का था, सिक्सटी फाइव हो जाएगा। मिड कैप फिफ्टी का था, वन ट्वेंटी हो जाएगा। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी जिसमें लिक्विडिटी नहीं है, अ, टेन का था, वो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। चलिए ये तो हमने देख लिया। अब इससे इंपैक्ट क्या पड़ेगा नॉर्मली, जर्नल जस्ट मैं नॉर्मली कि इसको, इसके चेंज हो जाने से क्या इंपैक्ट आपकी ट्रेडिंग पे पड़ने वाला है। देखिए बहुत सारे लोग समझदार हैं भैया जिनको पता ही है, ठीक है ना, क्या होने वाला है, पैसा ज़्यादा लगेगा आप बोलोगे, लेकिन और भी कुछ चीज़ें रहने वाली हैं। सबसे पहले एट द मनी एटीएम का, banknifty का एटीएम का प्राइस अभी अगर विक्स हमारा जो विक्स है इसका, इसका भी बहुत मैटर करता है, ये अगर थर्टीन टू फिफ्टीन रहता है तो एट द मनी स्टार्टिंग के दिनों में, शुरुआती दिनों में जो होता है एट द मनी तीन सौ रुपये के आसपास का या चार सौ रुपये के आसपास का आपको मिलता है। एक लॉट पंद्रह का लॉट साइज है, एक लॉट खरीदने के लिए आपको पैंतालीस सौ रुपये देने पड़ते हैं, ठीक है। अभी क्या हुआ, banknifty में खास करके मैं बोलूँगा, यहाँ पे वीकली एक्सपायरीज बंद हो गई, मंथली एक्सपायरी आ जाएगी, तो ऑब्वियस सी बात है उसमें टाइम वैल्यू, अ, ऐड हो जाएगा। अभी अगर आप ना मंथली एक्सपायरी का banknifty का प्रीमियम देखोगे, बड़े आराम से आपको स्टार्टिंग में नौ सौ रुपये से हज़ार रुपये के बीच में मिलता है। तो एक तो सीधा सीधा पैसा यहाँ पे ज़्यादा लगने वाला है, जहां हम पैंतालीस सौ में एक लॉट banknifty ट्रेड कर लेते थे, जो सिर्फ banknifty ट्रेड करता था। वीकली एक्सपायरी के बंद होने से, जो कुछ दिन पहले ही न्यूज़ आया था, ये सीधा सीधा हमारा नौ सौ इंटू पंद्रह, यानी कि जो पैंतालीस सौ में हो रहा था वो सीधा तीन गुना बढ़ जाएगा, चार तिया बारह और पंद्रह सौ, साढ़े तेरह हजार रुपये यहाँ पे हमारे लगने वाले हैं, तेरह हजार पाँच सौ रुपये, राइट। सो अभी ये तो हो गया, ये पंद्रह के लॉट साइज से मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा जो अभी चल रहा है। लेकिन अब क्या हुआ, lot size, lot size bank Nifty का क्या कर रहे हैं, अ, एक बार रिमूव क्लियर करते हैं और हम नीचे चलते हैं, और यहाँ पे the lot size is bank Nifty thirty, double कर दिया गया।
मतलब अब साढ़े तेरह हज़ार वाले के पीछे हमें कितना देना पड़ेगा, साढ़े तेरह हज़ार वाले के पीछे छब्बीस हज़ार, मतलब एक लॉट भी ट्रेड करने के लिए छब्बीस हज़ार देना पड़ेगा। जो बंदा एक लॉट से ट्रेड करता था वो बाय डिफॉल्ट टू लॉट पे शिफ्ट हो जाएगा। मतलब आप एक लॉट भी लोगे तो तीस क्वांटिटी आएगा, यानी टू लॉट का क्वांटिटी आएगा। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो पैसा कम है, उस वजह से थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं दिक्कत होने वाला है। कमेंट करके आप जरूर बताना क्या इससे रिटेलर्स निकल जाएंगे बाजार से? लिटरली ये सोच रहे हैं डेरिवेटिव से रिटेलर्स चले जाएंगे, सिर्फ स्टॉक्स करेंगे, ऐसा कुछ होगा। देखो जो एक रिटेलर बंदा होता है ना, उसका माइंडसेट क्या होता है, वो क्यों आता है मार्केट में? उसको लगता है कि भाई मुझे ना एकदम से मैं बस रोज ट्रेड कर रहा हूं, कोई ना कोई ऐसा जैकपॉट डे आएगा जहां पे मेरे प्रीमियम्स एकदम से मैं सौ सौ रुपए के लूंगा और वो पाँच पाँच हज़ार के पहुंच जाएंगे। इस होप में लगा रहता है, बड़ा प्रॉफिट आएगा, तुक्के से प्रॉफिट आएगा, इन सारी चीज़ों के चक्कर में। लेकिन लिटरली हो रहा है क्या, ऑब्वियस सी बात है कि लॉसेस कर रहा है। तो सेबी मुझे नहीं पता बचाने के लिए कर रही है या क्या कर रही है, लेकिन यहाँ पे आपके चार्जेस और भी बढ़ जाएंगे, ब्रोकरेज बढ़ जाएगा, टर्नओवर फीस बढ़ जाएगा, एसटीटी बढ़ जाएगा, जीएसटी बढ़ जाएगा, हर एक चीज़ें आपको बढ़ जाएगी, क्योंकि उन वो सारी चीज़ें टर्नओवर्स पे लगती हैं। जो जीएसटी है और क्या सकते हैं जो आपका टर्नओवर फीस है, जो आपका एसटीटी है, ये सारा का सारा टर्नओवर पे लगता है। टर्नओवर बढ़ जाएगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बड़ा हो गया। अब एक फ्यूचर जो पाँच लाख का हो जाता है तो पंद्रह लाख का होगा, ऑब्वियसली बात है तीन गुना पैसा बढ़ जाएगा। यहाँ पे देखो, अगर निफ्टी को आप देखोगे पच्चीस का लॉट साइज है, सेवेंटी फाइव का कर दिया, तीन गुना बढ़ा दिया गया। banknifty को इतना इसलिए नहीं बढ़ाया गया क्योंकि इसका मंथली कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा तो एकदम से बहुत ज़्यादा महंगा हो जाएगा premium, that's why may be नहीं इतना बढ़ाया गया, लेकिन इसको तीन गुना कर दिया गया निफ्टी को। तो सॉरी, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब रिटेलर्स, इनको लग रहा है, सेबी को लग रहा है रिटेलर्स इसके वजह से निकल जाएंगे। मुझे ऐसा लग रहा है अभी जिस तरीके से फिन इन्फ्लुएंसर्स या फिर इन्फ्लुएंसर्स फॉरेक्स को इतना प्रमोट कर रहे हैं, जहां पे 500x तक लेवरेज मिलता है, यानी 5000 से भी आप फॉरेक्स स्टार्ट कर सकते हो, वो चाहे एक मिनट में आप सारा उड़ा दो पैसा। वहां पे रिटेलर शिफ्ट हो जाएंगे, लॉस तो उन्होंने वहां पे भी कर दे रहा है। तो कहीं ना कहीं रिटेलर को जो लत लगा हुआ है option trading करने का, जो उनके माइंडसेट में ये है कि भैया मुझे ना हर हाल में option trading करना ही करना है, चाहे 2000 डाल के करना पड़े, चाहे जीरो हीरो करने के लिए मुझे 500 रुपये ट्रेडिंग अकाउंट में डाल के करना पड़े। ऐसे लोग हैं लिटरली जो करते हैं। जो बड़े प्लेयर्स हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन अभी रिटेलर्स के बारे में एकदम बिल्कुल ले मैन जो जस्ट सीखने के लिए आ रहा है, कुछ पैसा कमाने के लिए, उनके बारे में ये डिस्कशन है। तो यहाँ पे उनको कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम हो जाएगा कि भैया छोटे पैसे से वो ट्रेड नहीं कर पा रहे, तो वो शिफ्ट कर जाएंगे अपने आप को फॉरेक्स में या फिर क्रिप्टोज में, जो कि जहां पे भी उनको सिर्फ और सिर्फ लॉसेज ही होने हैं, क्योंकि अपना अप्रोच अगर ट्रेडिंग करने का चेंज नहीं किया जाएगा, रिस्क मैनेज नहीं किया जाएगा, अपने माइंडसेट को अपने आपको डिसिप्लिन नहीं किया जाएगा, तब तक भैया मार्केट में पैसा बनाना मुश्किल है। तो एक ये चीज़ हो गया है। अभी अब देखिए मंथली expiry होने की वजह से सबसे पहले मैंने पहले भी आपको कहा था कि मैं एक स्ट्रैंगल क्रिएट करता था banknifty का, मैं स्ट्रैंगल प्लेयर हूं बेसिकली। अगर ऑप्शन सेलिंग की नॉन डायरेक्शनल की बात की जाए, वहां पे क्या होगा, एक तारीख से पंद्रह तारीख तक ये जो पंद्रह दिन रहेंगे ना, यहाँ पे प्रीमियम नो डाउट हमने हमें बड़ा रेंज मिल गया है, हमने आठ सौ रुपये का कॉल भी भेज दिया, आठ सौ रुपये का पुट, हमें सोलह सौ पॉइंट का रेंज मिल गया है, रेंज मेरा बड़ा है। लेकिन आप सोचो वोलेटिलिटी इतनी ज़्यादा बढ़ी होगी कि आपको जब मार्केट ऊपर है नीचे कि प्रीमियम डीके इतनी तेजी से नहीं होगा स्टार्टिंग डेज में। एकदम से मार्केट अगर 300, 400, 500 पॉइंट ऊपर या 500 पॉइंट नीचे मारेगा तो आपके पीएनएल में फ्लक्चुएशन बहुत हाई हो जाएगा। ऑप्शन सेलर के लिए बोल रहा हूं मैं, पीएनएल में फ्लक्चुएशन बहुत हाई हो जाएगा। एक तो लॉट साइज बढ़ा रहेगा, जिसके वजह से क्या होगा, बहुत सारे लोग डर से, फियर से पहले ही एग्जिट कर जाया करेंगे। यानी कि यहाँ पे आपका रिस्क मैनेजमेंट थोड़ा सा टफ होने वाला है ऑप्शन सेलिंग में भी। और अगर पंद्रह दिन निकल जाएंगे, फिर पंद्रह दिन के बाद अगर आप ऑप्शन सेलिंग कर रहे हो, स्ट्रैंगल क्रिएट कर रहे हो, प्रीमियम थोड़े से लो आपको मिल सकते हैं, या हो सकते हैं अगर अच्छा प्रीमियम मिल रहा है तो आप पंद्रह दिन के लिए काम कर सकते हो। लेकिन स्टार्टिंग के डेज में वोलेटिलिटी थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ऑप्शन सेलर्स के लिए। अब यहाँ पे लॉट साइज बढ़ने की वजह से ऑप्शन सेलर को क्या प्रॉब्लम होगी, अगर जो ऑप्शन सेलिंग करके दो लॉट एक लॉट से काम करके सीखना चाह रहा था, उसको पैसा ज़्यादा लेके आना पड़ेगा। जितने पैसा आप देखो फ्यूचर का जो ऑप्शन सेलिंग में मार्जिन लगता है वो क्या लगता है, फ्यूचर में जितना मार्जिन लगता है उतना ही मार्जिन स्पैन मार्जिन काउंट होता है। अब अभी लॉट साइज ऑब्वियसली बात इसमें लिखा भी हुआ है ऊपर, अभी अगर लॉट साइज कम है तो जो कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है वो अप्रॉक्स बन रहा है, एक मिनट मैं लेके चलता हूँ आपको ऊपर <coughs> यहाँ पे, तो अप्रॉक्स जो कॉन्ट्रैक्ट बन रहा था वो बन रहा था अप्रॉक्स फाइव लाख फाइव लाख के आसपास ना। उसके बाद इन इन वैल्यू को इन्होंने क्या कर दिया है, पंद्रह से बीस लाख कर दिया है। तो ऑब्वियसली बात है पंद्रह से बीस लाख का अगर <coughs> सॉरी पंद्रह से बीस लाख का अगर ट्वेंटी परसेंट मार्जिन मनी लग रहा है तो पंद्रह लाख है अगर तो ट्वेंटी परसेंट मार्जिन मनी आपका तीन लाख हो गया, बीस लाख अगर हो रहा है तो ट्वेंटी परसेंट मार्जिन मनी आपका चार लाख हो गया। तो तीन लाख से चार लाख रुपए आपको पे करना पड़ जाएगा ऑप्शन सेलिंग एक लॉट के लिए। अगर आप बैलेंस, अगर आप मार्जिन बेनिफिट वगैरह ले रहे हैं, हेज क्रिएट कर रहे हैं तो थोड़ा सा कम हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपका मार्जिन मनी जहां आप एक लाख में तीन चार लॉट कर रहे थे वहां एक लॉट पे सीमित हो जाएगा, कुछ ऐसा हो सकता है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें रहेंगी। एंड हाँ, एक चीज़ और, अगर आप दस पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाते थे, आपको लगता था कि मेरे भैया दस पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर हिट होगा तो डेढ़ सौ रुपये जाएगा मेरा, वहाँ अब आपका यहाँ पे banknifty में तीन सौ रुपये जाने लग जाएंगे। और निफ्टी में जो पच्चीस में दस पॉइंट पे ढाई सौ रुपये का लॉस होता था, वहाँ पे साढ़े सात सौ का लॉस होने लग जाएगा अगर आप एक लॉट से ट्रेड करते थे। तो इन सारी चीज़ों की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम रहेगा। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है, क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ये सारा जो हो रहा है ट्वेंटी नवंबर से ये लागू हो जाएगा, ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। मैंने जो मेरे को जो लग रहा था, जो माइंडसेट मेरा था, जहां मुझे लग रहा है कि ये गलतियां कर सकते हैं रिटेलर्स जो बिल्कुल बिगनर्स हैं, जो नया सीखने आ रहे हैं, वो फॉरेक्स या क्रिप्टो में शिफ्ट होंगे। जो ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं उनको कहीं ना कहीं मंथली expiry की वजह से वोलेटिलिटी में दिक्कत होगा, जिसकी वजह से हाँ हो सकता है।
banknifty में banknifty का वॉल्यूम बिल्कुल डाउन हो जाए, यहाँ पे लिक्विडिटी खत्म हो जाए। हो सकता है लोग सेंसेक्स को चूज करें। मैं खुद सेंसेक्स पे शिफ्ट होने को सोच रहा हूँ। सेंसेक्स मुझे लग रहा है उसमें अच्छी लिक्विडिटी आ जाएगी, बीएसई को इसका बेनिफिट मिल जाएगा। सेंसेक्स बैंकेक्स डिसकंटिन्यू हो रहा है, बैंकेक्स वाले भी सेंसेक्स में जाएंगे और banknifty वाले भी सेंसेक्स को प्रेफर कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हो तो आप कमेंट करके बताइएगा आप क्या प्रेफर कर रहे हो। तो banknifty को छोड़ना पड़ सकता है, मुझे खुद लग रहा है ऐसा। देखते हैं क्या होता है। लेकिन हाँ, मिड कैप जो है 50 से सीधा 120 हो रहा है और सबसे ज़्यादा जो बढ़ाया गया वो बढ़ाया गया है निफ्टी को 3 गुना अप्रॉक्स। कैसा लग रहा है आपको और क्या आपका व्यू है कमेंट में एक बार जरूर बताइएगा। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। मिलते हैं एक वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।